लास्ट क्लासेज में हमने एलिमेंट्री पार्टिकल का अध्ययन किया, उसके साथ ही एलिमेंट्री पार्टिकल को हम किस प्रकार से क्लासिफाई करते हैं, फिर उसके बाद में जो एलिमेंट्री पार्टिकल थे उनकी प्रॉपर्टीज़ का अध्ययन किया और then after हमने कुछ फंडामेंटल इंटरेक्शन का भी अध्ययन किया। फंडामेंटल इंटरेक्शन जो थी वो मुख्यतः अपने चार फंडामेंटल इंटरेक्शन थी, जिनमें strong interaction, weak interaction, electromagnetic interaction और ग्रेविटेशनल इंटरेक्शन। ये जो हमने चार इंटरेक्शन पढ़ी, इन चारों या ये चारों इंटरेक्शन जो है वो कुछ फिजिकल क्वांटिटीज के संरक्षण नियम पर आधारित है। अर्थात यदि इन चारों इंटरेक्शन में कुछ फिजिकल क्वांटिटीज कंजर्वेशन लॉ लागू होते हैं तो ही वो रिएक्शन संपन्न हो पाती है, अन्यथा वो संपन्न नहीं होगी। या हमें कोई रिएक्शन दे दें और पूछ ले कि भाई इसमें कौन सी इंटरेक्शन हो रही है, तो वो इंटरेक्शन चेक करने के लिए हमें कुछ Conservation Laws को देखना होता है कि यदि इस इंटरेक्शन में, या मान लेते हैं कि किसी रिएक्शन में कोई स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन है, तो उसका पता लगाने के लिए हम कुछ Conservation Laws को देखेंगे। यदि उसमें उन Conservation Laws की पालना हो रही है तो हम कह सकते हैं कि इसमें स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन है, या ये जो रिएक्शन दी है इसमें स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन हो रही है, या इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन हो रही है। तो हम कुछ फिजिकल क्वांटिटीज़ के Conservation Laws का आज अध्ययन करेंगे। ये जो Conservation Laws हैं इनको हमने दो भागों में डिवाइड किया है। एक पार्ट जो है वो तो है एग्जैक्ट कंजर्वेशन लॉ और दूसरा है अप्रोक्सीमेट कंजर्वेशन लॉ। इनको दो भागों में डिवाइड इसलिए किया कि जो एग्जैक्ट Conservation Laws है वो जितनी प्रकार की हमने फंडामेंटल इंटरेक्शन पढ़ी थी उन सभी में लागू होते हैं। अर्थात जो हमने चार फंडामेंटल इंटरेक्शन पढ़ी है, स्ट्रांग, वीक, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और ग्रेविटेशनल, उन सभी में लागू होते हैं। जबकि अप्रोक्सीमेट Conservation Laws जो हैं वो वीक इंटरेक्शन में लागू नहीं होते, उनकी पालना मुख्यतया स्ट्रांग इंटरेक्शन में ही होती है, इसलिए उसको हम अप्रोक्सीमेट Conservation Laws कहते हैं। अब जो एग्जैक्ट Conservation Laws हैं वो कौन-कौन से हैं, वो मुख्यतया अपने पास छह लॉ है। उनमें है conservation law of energy, conservation law of momentum, conservation law of charge, conservation law of lepton number और लास्ट है conservation law of baryon number. फिर उसके बाद में जो अप्रोक्सीमेट Conservation लॉ है वो मुख्यतया है isospin conservation law, strangeness conservation law, parity conservation law और चार्ज कंजक्शन सिमेट्री लॉ। ये जो चारों नियम हैं इनकी पालना सिर्फ स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन में होती है। अब सबसे पहले हम लेते हैं एग्जैक्ट Conservation Laws, और उनमें सबसे पहला जो लॉ है वो है energy conservation law. Energy conservation law को समझने के लिए यहाँ पर एक न्यूट्रॉन डीके या बीटा डीके का एग्जाम्पल दिया है, जिसमें ये न्यूट्रॉन कन्वर्ट होता है प्रोटॉन में, साथ में एक इलेक्ट्रॉन और एंटी न्यूट्रिनो भी जनरेट होता है। अब एनर्जी कंजर्वेशन लॉ का अर्थ इसमें यह है कि यहाँ रिएक्शन होने के पहले टोटल एनर्जी कितनी थी पार्टिकल की, एलिमेंट्री पार्टिकल की, और रिएक्शन होने के बाद में कितनी एनर्जी। तो एनर्जी कंजर्वेशन लॉ के अनुसार वो दोनों एनर्जी इक्वल होनी चाहिए।
कि रिएक्शन के पहले और रिएक्शन के बाद एनर्जी जो है इन सभी फंडामेंटल रिएक्शन में टोटल एनर्जी जो है वो सेम रहेगी, इक्वल रहेगी, कांस्टेंट रहेगी, अर्थात एनर्जी कंजर्व रहेगी। नेक्स्ट जो है अपना वो है मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ। और मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ का भी वही अर्थ है जो कि एनर्जी कंजर्वेशन लॉ का था कि रिएक्शन होने से पहले एलिमेंट्री पार्टिकल का टोटल मोमेंटम और रिएक्शन के बाद में एलिमेंट्री पार्टिकल्स का टोटल मोमेंटम इक्वल होगा। और उसका एग्जाम्पल यहाँ पर ये पायोन डीके दिया है कि पायोन डीके किस किस में होता है, म्यूऑन और म्यूऑन टाइप एंटी न्यूट्रिनो में। और इसमें देखें तो मोमेंटम कंजर्वेशन के अनुसार टोटल मोमेंटम जो था रिएक्शन के पहले और रिएक्शन के बाद वो ज़ीरो है। अगला नियम है अपना कोणीय संवेग संरक्षण नियम। कोणीय संवेग संरक्षण नियम के अनुसार रिएक्शन से पहले और रिएक्शन के पश्चात भी एलिमेंट्री पार्टिकल का टोटल कोणीय संवेग कांस्टेंट रहेगा। उसका एग्जाम्पल दिया है यहाँ पर के मेसोन का डीके, और के मेसोन का डीके जो है वो पायोन प्लस और पाई नॉट या न्यूट्रल पायोन में होता है। इस रिएक्शन से देखें तो रिएक्शन के पहले के मेसोन का मोमेंट, एंगुलर मोमेंटम ज़ीरो है और रिएक्शन के बाद में दोनों पायोन का एंगुलर मोमेंटम ऐड कर दें तो वो भी ज़ीरो आएगा। तो इस प्रकार से ये कोणीय संवेग संरक्षण नियम लागू रहेगा। उसके बाद में आता है charge conservation law. Charge conservation law भी सेम है जैसे पहले अपने लॉ पढ़े हैं कि रिएक्शन से पूर्व और रिएक्शन के बाद charge will be constant. Next जो है वो है अपना लेप्टॉन संख्या के संरक्षण का नियम, लेप्टॉन नंबर कंजर्वेशन लॉ। हमने जब लेप्टॉन की प्रॉपर्टीज पढ़ी थी तो वहाँ पर हमने लेप्टॉन फैमिली के लिए एक क्वांटम नंबर डिफाइन किया था जिसको हमने लेप्टॉन नंबर कहा था। लेप्टॉन फैमिली के लिए वह नंबर जो था वो L is equal to plus one था और एंटी लेप्टॉन फैमिली के लिए जो लेप्टॉन क्वांटम नंबर था वो L is equal to minus one था। तो लेप्टॉन नंबर कंजर्वेशन लॉ क्या कहता है? वो कहता है कि रिएक्शन से पहले और रिएक्शन के बाद लेप्टॉन फैमिली के लिए लेप्टॉन नंबर कंजर्व रहेगा। जितना टोटल लेप्टॉन नंबर रिएक्शन से पूर्व है उतना ही लेप्टॉन नंबर रिएक्शन के बाद में होगा। कुल मिलाकर के टोटल लेप्टॉन क्वांटम संख्या का संरक्षण होना चाहिए। उसके बाद में है अपना बेरियन संख्या के संरक्षण का नियम। लेप्टॉन प्रॉपर्टीज के बाद में हमने बेरियन नंबर या बेरियन पार्टिकल की प्रॉपर्टीज का भी अध्ययन किया था। बेरियन पार्टिकल हेड्रॉन थे और कौन से हेड्रॉन? Fermion hadron. और वहाँ पर हमने इन सभी बेरियन नंबर के लिए भी या बेरियन पार्टिकल के, सॉरी, बेरियन पार्टिकल के लिए के लिए भी एक क्वांटम नंबर डिफाइन किया था और वो क्वांटम नंबर था बेरियन क्वांटम नंबर। तो जो बेरियन पार्टिकल थे उन सभी बेरियन पार्टिकल के लिए हमने quantum number B is equal to plus one define किया और उन सभी के एंटी पार्टिकल के लिए हमने B is equal to minus one quantum number define किया। तो जब भी कोई रिएक्शन होती है तो उस रिएक्शन में रिएक्शन से पूर्व बेरियन नंबर कितने हैं, टोटल बेरियन नंबर, और रिएक्शन के बाद टोटल बेरियन नंबर कितने हैं। तो बेरियन कंजर्वेशन लॉ के अनुसार किसी भी रिएक्शन में रिएक्शन से पूर्व और रिएक्शन के बाद टोटल बेरियन नंबर कांस्टेंट होने चाहिए। यदि ऐसा है तो फिर वो बेरियन संख्या के संरक्षण का नियम कहलाता है। तो ये जो हमने छह क्वांटम संख्याओं के कंजर्वेशन लॉ पढ़े हैं, ये सभी छह नियम जो है चारों फंडामेंटल इंटरेक्शन में लागू होते हैं, जिनको हमने एग्जैक्ट कंजर्वेशन लॉ कहा है।
उसके बाद में आता है अपना अप्रोक्सीमेट Conservation Laws. और अप्रोक्सीमेट Conservation Laws को देखें तो उनमें सबसे पहला है आइसोस्पिन क्वांटम नंबर और इसका कंजर्वेशन लॉ। और आइसोस्पिन कंजर्वेशन लॉ को पढ़ने से पहले हम यह देखते हैं कि आइसोस्पिन क्वांटम नंबर है क्या, आइसोस्पिन क्वांटम नंबर क्या है। तो ये जो आइसोस्पिन क्वांटम नंबर है वो हमने एलिमेंट्री पार्टिकल के लिए ही डिफाइन किया है। और ये जो क्वांटम नंबर है वो जितने भी अपने एलिमेंट्री पार्टिकल है उनकी आवेश अवस्थाओं को व्यक्त करता है। आइसोस्पिन जो क्वांटम नंबर है वो आवेश अवस्थाओं को रिप्रेजेंट करता है। ध्यान रहे, आइसोस्पिन क्वांटम नंबर कण की आवेश अवस्था को व्यक्त करता है। कैसे व्यक्त करता है उसको अब हम आगे देखेंगे और उसको रिप्रेजेंट करते हैं अपन कैपिटल I से, रिप्रेजेंट करेंगे कैपिटल I से। हमने न्यूक्लियॉन का जब अध्ययन किया था तो न्यूक्लियॉन का अर्थ है कि नाभिक में दो पार्टिकल होते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, जिसको कॉमन नाम हमने दिया था न्यूक्लियॉन। न्यूक्लियॉन यह जो न्यूक्लियॉन है ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को हमने न्यूक्लियॉन कहा, तो हम यहाँ कहते हैं कि न्यूक्लियॉन की दो स्टेट है, एक स्टेट प्रोटॉन है और दूसरी स्टेट न्यूट्रॉन है। अर्थात जो न्यूक्लियॉन है वो डबलेट होता है। उसी प्रकार से हमने सिग्मा पार्टिकल पढ़े थे, हाइपरॉन सिग्मा, और ये जो सिग्मा पार्टिकल थे इनकी भी तीन स्टेट थी, सिग्मा प्लस, सिग्मा माइनस और सिग्मा नॉट।
तो यहाँ पर हम ये कहते हैं कि इस सिग्मा पार्टिकल की कितनी स्टेट है, वन, टू और थ्री, अर्थात सिग्मा हाइपरॉन या सिग्मा पार्टिकल ट्रिपलेट स्टेट में होता है। उसी प्रकार से हमने जाई पार्टिकल भी पढ़ा, उसको हमने इस प्रकार से तीन लाइन लिख करके रिप्रेजेंट किया और वो भी दो प्रकार का था, सिग्मा नॉट और सिग्मा माइनस, अर्थात सॉरी जाई माइनस। जो जाई पार्टिकल है वो भी दो स्टेट पे रहता है, एक सिग्मा नॉट में और एक सिग्मा सॉरी जाई नॉट में और जाई माइनस में। फिर उसके बाद में हमने देखा <coughs> हाइपरॉन जो थे उसमें लैम्डा नॉट हाइपरॉन देखा। ये लैम्डा नॉट हाइपरॉन सिर्फ एक ही स्टेट में है, इसलिए इसको सिंगलेट कहते हैं। और लास्ट में हमने देखा S is equal to minus three strainess का पार्टिकल, वो था ओमेगा माइनस। इस हाइपरॉन, ये हाइपरॉन भी सिर्फ एक ही स्टेट में होता है। कुल मिलाकर के किसी एलिमेंट्री पार्टिकल या कोई भी एलिमेंट्री पार्टिकल जो है वो एक स्टेट में हो सकता है या उसकी एक अवस्था हो सकती है, वो दो स्टेट में हो सकता है, उसकी तीन स्टेट भी हो सकती है। तो इनकी अवस्थाओं की व्याख्या करने के लिए यह माना गया कि जिन कणों की केवल एक आवेश अवस्था है, जैसे लैम्डा की थी, ओमेगा की थी, कि ऐसे पार्टिकल जिनकी केवल एक आवेश अवस्था है या एक आवेश अवस्था ही संभव है, उनकी आइसो स्पिन क्वांटम नंबर जो है वो I is equal to zero होगा। उनकी आइसो स्पिन क्वांटम नंबर जो है वो I is equal to zero होगा। ये तो आई सिंगलेट स्टेट की बात, सिंगलेट। उसके बाद में कुछ एलिमेंट्री पार्टिकल ऐसे भी हैं जिनकी दो दो आवेश अवस्थाएँ होती हैं, जैसे न्यूक्लियॉन की दो आवेश अवस्थाएँ हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन चार्ज पार्टिकल है, न्यूट्रॉन न्यूट्रल पार्टिकल है। जाई पार्टिकल को पढ़ा हमने, जाई नॉट और जाई माइनस, एक उदासीन है और दूसरा चार्ज पार्टिकल है।
तो ऐसे एलिमेंट्री पार्टिकल जिनकी दो आवेश अवस्थाएँ होती हैं उनके लिए आइसोस्पिन क्वांटम नंबर जो है वो I is equal to one by two define किया गया। ये किसके लिए है? ऐसे एलिमेंट्री पार्टिकल जिनकी दो दो आवेश अवस्थाएँ होती है, अर्थात वो डबलेट स्टेट में होते हैं। और लास्ट में फिर कुछ एलिमेंट्री पार्टिकल ऐसे भी आए जिनकी तीन तीन आवेश अवस्थाएँ होती हैं, और उसका एग्जाम्पल हमने सिग्मा हाइपरॉन देखा, जो सिग्मा प्लस, सिग्मा माइनस और सिग्मा नोट के रूप में था। एक पॉजिटिव सिग्मा हाइपरॉन, एक नेगेटिव चार्ज सिग्मा हाइपरॉन और एक न्यूट्रल सिग्मा हाइपरॉन। तो जिन एलिमेंट्री पार्टिकल की तीन आवेश अवस्थाएँ होती हैं उनके लिए आइसोस्पिन क्वांटम नंबर जो है वो I is equal to one define किया गया। और ये किसके लिए डिफाइन किया गया? ऐसे एलिमेंट्री पार्टिकल जो ट्रिपलेट स्टेट में होते हैं, जिनकी आवेश अवस्थाएँ तीन तीन होती हैं। अब हमने ये आवेश अवस्थाएँ सिंगलेट के लिए isospin I is equal to zero, doublet के लिए I is equal to half और ट्रिपलेट के लिए I is equal to one define किया। अब हमें सिर्फ ये पता ध्यान रखना है कि सिंगलेट स्टेट के एलिमेंट्री पार्टिकल के लिए I is equal to zero होगा, डबलेट स्टेट के एलिमेंट्री पार्टिकल के लिए isospin quantum number I is equal to half होगा और ट्रिपलेट स्टेट एलिमेंट्री पार्टिकल के लिए isospin quantum number I is equal to plus one होगा। अब इस आइसोस्पिन के करस्पॉन्डेंस टोटल कितने स्टेट होगी, वो स्टेट होगी two I plus one total. I is equal to zero है तो उसके लिए स्टेट वन आएगी total. I is equal to half है तो आई के जगह यहाँ पर हाफ रखेंगे तो टोटल स्टेट टू आएगी, और I is equal to one रखेंगे तो टोटल स्टेट थ्री आएगी। और ये जो स्टेट है वो माइनस आई से लेकर के प्लस आई तक वेरी करेगी, लेकिन वन के डिफरेंस से। तो इस प्रकार से हम किसी भी पार्टिकल के लिए आइसो स्पिन क्वांटम नंबर कितना है वो ज्ञात कर सकते हैं। और अगर आइसो स्पिन क्वांटम नंबर दिया हुआ है तो उसकी कितनी स्टेट होगी इसको भी हम आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ पर एक ये मेसॉन और बेरियन की आइसो स्पिन के लिए एक टेबल दी हुई है और उस टेबल को देखें तो फर्स्ट जो कॉलम दिया है वो मल्टीप्लेट्स का दिया है कि सिंगलेट के लिए, डबलेट के लिए और ट्रिपलेट के लिए। अब जो सिंगलेट स्टेट में पार्टिकल है वो यहाँ पर दिया है ईटा नॉट, लैम्डा नॉट और ओमेगा माइनस। इन सभी की आइसोस्पिन जीरो है क्योंकि सिंगलेट स्टेट में है, और इनकी जो टोटल स्टेट है वो भी zero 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 third component जिसको हम कहते हैं टोटल स्टेट को। डबलेट वाले जो पार्टिकल है उनमें देखिए आप के मेसोन पार्टिकल है, के प्लस और के नॉट, और इनके एंटी पार्टिकल के नॉट बार और के माइनस। इसी प्रकार से प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है जिनको न्यूक्लियॉन नाम दिया हमने, और जाई नॉट और जाई माइनस। इन सभी की आइसो स्पिन देखिए तो I is equal to half क्योंकि सभी डबलेट स्टेट में है। और फिर उसके बाद में इनकी टोटल स्टेट जो थी उनको निकाला और टोटल स्टेट के साथ ही इनका आइसो स्पिन नंबर जो डिफाइन किया कि हर स्टेट के लिए कितना कितना आइसो स्पिन होगा, जिसको हमने आइसो स्पिन का थर्ड कंपोनेंट कहा है, तो वो यहाँ दिया प्लस हाफ और माइनस हाफ, प्लस हाफ और माइनस हाफ। और लास्ट में है ट्रिपलेट वाले, और ट्रिपलेट वालों में एक तो अपने को पाई मेसोन दिया है, पाई प्लस, पाई नॉट और पाई माइनस, और एक दिया है अपने को sigma hyperon, sigma plus, sigma naught और सिग्मा माइनस। ये दोनों ही मेसोन और हाइपरॉन जो है ट्रिपलेट स्टेट में है, इसलिए इनकी आइसो स्पिन वन होगी। और चार्ज स्टेट जो है वो पाई प्लस की प्लस वन, पाई नॉट की ज़ीरो और पाई माइनस की माइनस वन, सिग्मा प्लस की प्लस वन, सिग्मा नॉट की ज़ीरो और सिग्मा माइनस की माइनस वन। तो इस टेबल की सहायता से भी हम मेसोन और बेरियन पार्टिकल जो है उनकी आइसो स्पिन को लर्न कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं।
आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट टॉपिक अब हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे।